ये kulfi घर पर बनाने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें और ध्यान से सुनें।
हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
शुरुआत करेंगे हम किसी कढ़ाई या पैन से। कढ़ाई में हम लेंगे फुल क्रीम Milk यानी कि दूध। मैं यहाँ पर 400 सौ दूध का इस्तेमाल करने वाली हूँ। आप कोई भगोना भी ले सकते हैं, लेकिन कढ़ाई में दूध जल्दी कड़ता है, यानी कि जल्दी से पकेगा। दूध आप पैकेट वाला, डेयरी वाला कोई भी ले सकते हैं, बस उसका क्रीम निकाला हुआ ना हो। अब हम गैस ऑन करके इसे पकाएंगे बराबर चलाते हुए, जिससे कि ये नीचे लग ना जाए, ना ही साइड्स में लगे। जिस तरह से हम खोया वगैरह बनाते हैं या रबड़ी बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से। तो हम कोशिश करेंगे कि दूध जब हमारा आधा रह जाए तब हम रबड़ी का जो प्रोसेस है अपना kulfi का वो शुरू करेंगे। अगर आप पतला रखेंगे तो kulfi में टेस्ट उतना कम अच्छा आएगा, गाढ़ा रखेंगे तो जाहिर सी बात है बहुत अच्छा आएगा। जब तक दूध पक रहा है तो इधर मेरे पास दो से तीन छोटी हरी इलायची है, जिसे मैं छिलका निकाल दूंगी, उसके बीज को दरदरा कूट लूँगी। घर की kulfi में इलायची बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर देती है। अब हम यहाँ शक्कर मिला लेते हैं टेस्ट के लिए। चार चम्मच शक्कर मैंने डाल ली है। आप शक्कर अपने स्वाद के हिसाब से डालिएगा, कम मीठा है ज़्यादा मीठा। वैसे आप कोशिश करिएगा मीठा ही बनाएं, क्योंकि ये ठंडी चीज़ है तो मीठी नहीं होगी तो आपको बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। अब देखिए ये इस तरह से हमारी जो रबड़ी है वो एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी बन गई है। बहुत ज़्यादा हमें गाढ़ा भी नहीं करना है कि ठंडा होने के बाद वो खोया बनने लगे। साइड से जो मलाई या रबड़ी चिपक जाए बर्तन में, उसे स्क्रैच कर लीजिएगा। एकदम लास्ट में गैस ऑफ करने के बाद हम डाल देंगे इलायची का जो पाउडर है उसे डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। अब हम इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। अब देखिए यहाँ पर एक आपके पास चॉइस है, आप चाहें तो किसी मोल्ड में डाल सकते हैं या फिर मोल्ड सबके पास नहीं होता, डिस्पोजल ग्लास सभी के पास होते हैं, या फिर कॉफ़ी वाले ग्लास हैं, चाय वाले ग्लास हैं, उसमें भी आप जमा सकते हैं kulfi स्टिक लगा करके। तो मेरे पास यहाँ वाइट डिस्पोजल ग्लास है, क्योंकि मैं ये kulfi काट कर सर्व करूँगी, इसलिए मैंने ये लंबा एक ग्लास लिया है। Kulfi ये रबड़ी देखिए हमारी ठंडी हो गई है, तो अब हम इसको इसमें डाल देंगे। इस स्टेज पर आप चाहें तो ये रबड़ी में जो दिख रहे हैं उन्हें आप मिक्सी में चला दीजिए एक बार, ठंडा होने के बाद तो ये ख़त्म हो जाएंगे। अब हम किसी फॉइल से इसे ढक देंगे, अच्छी तरह से कवर कर देंगे। किसी प्लास्टिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी ढक्कन का भी। इससे क्या होगा कि जो क्रिस्टल होते हैं, आइस क्रिस्टल, यानी कि kulfi के अंदर बर्फ़ नहीं जमेगी। अब हम इसे डीप फ्रीजर में डाल देंगे पूरी रात के लिए या बारह से चौदह घंटे के लिए अच्छी तरह से इसे जमने देंगे। डालने के चार पाँच घंटे बाद जब ये हल्की सी जम गई थी तो मैंने इसे ब्लेंडर में डाल के एक बार ब्लेंड कर दिया था। तो उससे क्या था, जो लम्स चले गए लम्स चले गए थे, साथ ही साथ इसका वॉल्यूम भी बढ़ गया था, यानी कि ये ज़्यादा सॉफ्ट हो गई थी।
ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, चॉइस है आपकी। आप चाहे तो डायरेक्ट ऐसे ही जमा सकते हैं, मिक्सी में चलाने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उससे टेस्ट में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। और एक बात का खास ध्यान रखिएगा, इलायची का जो पाउडर है वो आपको खास करके डालना है। kulfi जमने के बाद मैंने निकाल ली है। अब हम इसे क्या करेंगे, हम मैंने यहाँ पर स्टिक नहीं लगाई थी, आप चाहें तो स्टिक लगा सकते थे। तो अब मैं कैंची से काट दूँगी ग्लास को, क्योंकि मुझे काट कर सर्व करनी है इसलिए तुरंत ही निकालूंगी। अगर आप काट कर नहीं सर्व करने वाले हैं तो आप स्टिक लगा करके इसे ऐसे ही निकाल सकते हैं। थोड़ा सा दो मिनट के लिए बाहर छोड़ेंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएगी। और मैंने इसमें कोई कॉर्नफ्लावर वगैरह नहीं डाला हुआ है। और फेंटने की वजह से ऊपर से आपको थोड़ी सॉफ्ट भी ये दिख रही होगी क्योंकि मैंने इसे फेंटा था। अब हम चाकू से काट लेंगे इसके मोटे मोटे स्लाइसेस, या फिर जैसे आप पसंद करें वैसे हम इसे काट लेंगे। इस तरह अब इसे हम प्लेट में रखते जाएंगे। ऊपर से हम डालें डालेंगे पिस्ता बारीक कटा हुआ। पिस्ता की जगह आप बादाम या काजू कुछ भी ले सकते हैं, या फिर टूटी फ्रूटी डाल करके सर्व कर सकते हैं। और आपकी kulfi, doodhkulfi घर की बनी हुई एकदम सरल तरीके से बिल्कुल कम सामान में तैयार हो चुकी है। अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, और कुछ पूछना हो तो कमेंट करें। पहली बार आए हैं चैनल पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियोज़ मिलते रहें।